केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नजर परिणाम को लेकर नितीश कुमार पर बिहारी युवाओं के साथ सौधा करने का आरोप लगाया है हमके संरक्षक जीतनराम मांजी ने दो दिन पहले यूपी जदियों के नेताओं के नितीश कुमार से मुलाकात और फिर मुख्यमांत्री के फोलपुर से चुनाव लड़ने की मांग को लेकर पैक्षा परिणाम से जोड़ते हुए आरोप लगाया कि बिहार सिक्षक भरती में यूपी और दूसरे राज्यों के युवाओं को इसलिए मौका नहीं दिया गया ताकि इसी बहाने वो उन राज्यों में अपनी पार्टी का विस्तार कर सके मांगी यहीं पर नहीं रुके यूपी के फूलपूर से नितीश कुमार की चुनाव लड़ने की लेकर चल रही चर्चा पर कटाक्ष करते हुए मांगी ने उन्हें कुरसी का लालची तक बता दिया उन्होंने का कि फूलपूर की लालच में मुख्यमांतुरी ने बिहारियों के भविश्य का सौधा कर दिया बिहार के युवाओं के साथ किया गया मुख्यमांतुरी का ये पैसला बहुत धूरभागे पूर्ण है मानजी ने सोशल मीडिया हैंडल एक्सपर लिखा कि उतर प्रुदेश के जेडियू नेताओं की नितीश जी से मुलाकात और संगठन विस्तार की बात ने साबित कर दिया है कि सिक्षक नियुक्ती परिणाम में अन्य राजियों के लोगों के चेन के बहाने जदियू उन जाती है फुलपुर की लालच के लिए बिहारियों के भविष्य के साथ सौधा करना दुर्भाग यपोर्ण है बतारे कि बिहार सिक्षक भरती परिक्षा में बिहार सरकार ने डोमिसाइल पॉलिसी को खत्म करने का फैसला लिया था जुसके कारण दूसरे राजियों के ला